एक बार की बात है विल गेर्ट से किसी ने पूछा क्या आप दुनिया के सबसे अमीर आदमी है विल गेर्ट ने कहा नहीं मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी नहीं हुई मुझसे भी बड़ा एक अमीर वैक्ती है उस वैक्ती ने पूचा वह कौन है फिर विल गेर्ट्स में बताया एक समय जब मेरे पास पैसे नहीं थे मैं निव यॉर्क एयर कोर्ट पड़ था मैं अखवार खरीदना चाह रहा था लेकिन मेरे पास पैसे नहीं थे इसलिए मैंने अखवार को वापत नीचे रख दिया अखवार बेचने वाले लड़के ने मुझे देखा तो मैंने उससे कहा मेरे पास सिक्के नहीं है तब ही लड़के ने अखवार देते हुए कहा यह मैं आपको मुफ्त में देता हूँ बात आई और गए करी तीन महीने वाज सही और वश उसी एक और पर मैं फिर उत्रा और अखवार के लिए फिर मेरे पास पैसे नहीं थे उस लड़के ने मुझे फिर से अखवार दिया तो मैंने मना कर दिया मैं ये नहीं ले सकता लड़के ने कहा आप इसे ले सकते हैं मैं इसे अपने प्रॉफिट के हिस्से से दे रहा हूँ मुझे नुफसान नहीं होगा मैंने अखवाल ले लिया 19 साल बाद अपने परसिद हो जाने के बाद एक दिन मुझे उस लड़के की याद आई और मैंने उसे धूनना शुरू किया करीब डेल महीने खुझने के बाद आखिरकार रहे मिल ही गए मैंने उससे पूछा क्या तुम मुझे पहचानते हो लड़के ने कहा हाँ आप मिस्टर विल गेट्स हैं विल गेट्स ने कहा तुम्हें याद है कभी तुमने मुझे फ्रीम अक्वार दिये थे लड़के ने कहा जी हाँ याद है ऐसा दो बार हुआ था विल गेट्स ने कहा मैं तुमारे उस किय हुए की कीमत अदा करना चाता हूँ तुम जो कुछ भी चाते हो मैं तुमारी हर ज़रुजद को पुरा करना लड़का कहता है सर लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि ऐसा करके आप मेरे काम की कीमत अदा नहीं कर पाएंगे विल गेट्स ने कहा क्यूं लड़के ने कहा मैंने जब आपकी मदद की थी मैं एक गरीव लड़का था जो अखोार बेचता था आप मेरी मदद तक कर रहे हैं जावक इस दुनिया के सबसे अमीर वैकती हैं फिर आप मेरी मदद की बराबरी कैसे करेंगे हैं यह सबसे अमीर वैकती से भी अमीर था क्योंकि किसी की मदद करने के लिए उसने अमीर होने का इंतिजार नहीं किया थी अमीरी पैसे से नहीं दिल से होती है दोस्तों किसी की मदद करने के लिए अमीर दिल का होना भी बहुत जरूर है तो ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए जादा से जादा लाइक और शेर कीजिए वीडियो को पहला दीजिए और सस्क्राइब करें हमारे यूटीब चैनल को और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कीजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया सपोर्ट कीजिए दन्यवाद